दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई स्टोरी लेकर। और दोस्तों आज की जो स्टोरी है बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, सुनकर बहुत मज़ा आएगा। उसके अलावा इस स्टोरी के अंदर आपको कई सारे नए English के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे, उनकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के बारे में पता चलेगा और जो इसका Grammar का पार्ट है उसको हम डिटेल में कवर करेंगे। और दोस्तों ये जो स्टोरी है इसके अंदर जो वर्ड मीनिंग है बहुत ही एडवांस लेवल के हैं, तो आप वो भी सीखेंगे। तो चलिए दोस्तों आज की इस कहानी को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले कहानी का टाइटल देखते हैं। कहानी का टाइटल है हु विल डाई फर्स्ट। क्या मतलब हुआ? हु का मतलब होता है कौन, डाई का मतलब होता है मरना। हु विल डाई फर्स्ट मतलब कि पहले कौन मरेगा। तो दोस्तों ये कहानी का टाइटल है, शीर्षक है। अब मैं इसे पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुनें ताकि आप अच्छे से समझ सकें। और दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक, एक और रिक्वेस्ट है कि यदि आपको मेरी स्टोरी अच्छी लगी और यदि आपको मेरा प्रयास अच्छा लगता हो तो स्टोरी को ज़रूर लाइक करें। दोस्तों आपके एक छोटे से लाइक से मेरा मोटिवेशन बहुत बढ़ता है और कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है। तो दोस्तों यदि आप इसको लाइक करेंगे तो जाहिर सी बात है मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा और मैं आगे भी इस तरह के वीडियोज़ आपके लिए लाता रहूँगा। तो चलिए आज की इस कहानी को हम शुरू करते हैं। Mulla Sayyid Do Pyaza was one of the courtiers. देखिए कोर्टियर का मतलब होता है दरबारी। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? आ, मुल्ला सैयद दो प्याजा, जो मुल्ला सैयद दो प्याजा थे, was one of the courtiers, वो वो एक दरबारी थे, was one of the courtiers who, ये हु एक रिलेटिव प्रोनाउन है। आ, क्या मतलब हुआ? जिसकी हिंदी होती है जो। Who were very jealous of Birbal, क्या मतलब हुआ? जो बीरबल से बहुत ज़्यादा जलते थे। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? Mulla Sayyid Do Pyaza was one of the courtiers who were very jealous of Birbal, मतलब कि मुल्ला सैयद दो प्याजा जो थे वो उन दरबारियों में से एक थे जो बीरबल से बहुत जला करते थे। चलिए आगे देखिए। He used to point out the drawbacks. देखिए पॉइंट पॉइंट आउट का मतलब होता है कमी निकालना। और दोस्तों ये जो वर्ड है यूज्ड टू, जब भी हम पास्ट के अंदर किसी भी व्यक्ति की आदत का या किसी व्यक्ति की कंसिस्टेंट एक्टिविटी को शो करना चाहते हैं तो वहाँ पर यूज टू का प्रयोग किया जाता है। यूज टू का मतलब होता है कि कोई व्यक्ति पास्ट में किसी काम को रेगुलर किया करता था। और पॉइंट आउट का मतलब होता है कमी निकालना। तो क्या मतलब हुआ? He use to point out मतलब वह कमी निकाला करते थे। पॉइंट आउट द ड्रॉबैक्स मतलब कि वो कमियां निकाला करते हैं। ड्रॉबैक्स का मतलब होता है कमियां, एंड फॉल्ट्स और गलतियों को ऑफ बीरबल, बीरबल की। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? He used to point out the drawbacks and faults of Birbal, वह बीरबल की कमियों को और गलतियों को गलतियों को निकाला करते थे टू द एम्परर. और वो किसे बताते थे? शहंशाह को, मतलब सम्राट को, ऑलमोस्ट एवरी डे, हर दिन। चलिए आगे देखिए।
His nature was the opposite of Birbal. Opposite का मतलब होता है विपरीत। क्या मतलब हुआ? हिज नेचर जो उनका स्वभाव था was the opposite of Birbal, वो बीरबल के विपरीत था। Birbal was always very calm. Calm का मतलब था शांत। जो बीरबल बीरबल थे वो हमेशा बहुत ज़्यादा शांत थे एंड कूल और ठंडे। एंड ही नेवर मेडल। देखिए मेडल का मतलब होता है हस्तक्षेप करना और ये सेकंड फॉर्म है, और नेवर का मतलब होता है कभी नहीं। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? एंड ही नेवर मेडल्ड, और वो कभी भी हस्तक्षेप नहीं करते थे इन एनीबडीज बिजनेस, मतलब किसी के भी काम में हस्तक्षेप नहीं किया करते थे। वेयर एज, वेयर एज का मतलब हुआ जबकि, जबकि whereas Syed Do Pyaza was very arrogant. क्या मतलब हुआ कि जबकि जो सैयद दो प्याजा थे वो क्या थे? वॉज वेरी एरोगेंट, वो क्या थे? बहुत ज़्यादा अहंकारी थे। एंड हैड ए हैबिट, और उनकी आदत थी। दोस्तों हैड का मतलब होता है जब भी हम पास्ट के अंदर किसी व्यक्ति के के बारे में ये शो करना चाहते हैं कि पास्ट में किसी के पास पास कुछ था तो वहाँ पे हैड का प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ? एंड ए हैबिट, और उनकी आदत थी ऑफ पोकिंग हिज नोज, मतलब अपनी टांग अड़ाने की into other people's business. Poking का नोज, पोकिंग नोज का मतलब होता है अपनी टांग अड़ाना, और उनकी आदत थी अपनी टांग अड़ाने की इनटू अदर पीपल्स बिजनेस, दूसरे लोगों के कामों में। चलिए आगे देखिए। One day Akbar was fed up and annoyed with his complaints about Birbal and he called them both. क्या मतलब हुआ? वन डे मतलब कि Akbar, one day Akbar was fed up. Fed up का मतलब होता है परेशान हो जाना, और एनॉयड का मतलब होता है किसी भी चीज़ से बहुत ज़्यादा चिढ़ जाना। तो क्या मतलब हुआ? One day Akbar was fed up and annoyed, एक दिन जो अकबर थे वो परेशान हो गए और चिढ़ गए विद हिज कंप्लेंट्स, उन उसकी शिकायतों से, अबाउट बीरबल, बीरबल के बारे में, and he called them both, और उन्होंने उन दोनों को बुलाया। चलिए आगे देखिए। और दोस्तों यहाँ पर आप इस चित्र को देख सकते हैं कि यहाँ पर जो अकबर हैं उन्होंने दोनों को बुलाया हुआ है और वो उनसे बात कर रहे हैं। चलिए आगे देखिए। अकबर सैड, अकबर ने कहा, I am very tired of your complaints Syed. क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो वर्ड है टायर्ड, ये एक एडजेक्टिव है, और जब भी इज एम आर के साथ किसी भी नाउन या एडजेक्टिव को लेकर वाक्य बनाते हैं तो सिंपल प्रेजेंट का वाक्य होता है। तो इस सिंपल प्रेजेंट का वाक्य I am very tired मतलब ऑफ योर कंप्लेंट सैयद, मतलब क्या क्या मतलब हुआ कि सैयद मैं तुम्हारी शिकायतों से शिकायतों से थक चुका हूँ। तो क्या इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? Akbar said I am very tired of your complaints Syed, मतलब अकबर ने क्या कहा कि आ, सैयद मैं तुम्हारी शिकायतों से बहुत ज़्यादा थक चुका हूँ। I don't need any of you now, अब मुझे आप में से किसी की भी ज़रूरत नहीं है। आ, दोस्तों नीड का मतलब होता है ज़रूरत होना, और इसको वर्ब के रूप में प्रयोग किया गया है। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का वाक्य है। I don't need मतलब मुझे ज़रूरत नहीं है, any of you, any of you आप में से किसी की भी, नाउ अब मतलब क्या हुआ, मुझे अब आप में से किसी की भी ज़रूरत नहीं है। I am going to arrange मतलब मैं प्रबंध करने जा रहा हूँ, फॉर ए पनिशमेंट, एक दंड का। I have written a letter, क्या मतलब हुआ दोस्तों? यहाँ पर हैव के साथ थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया गया है, तो जब भी हैज़ हैव के बाद थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है तो वो प्रेजेंट परफेक्ट का वाक्य होता है। और आपको ये चीज़ भी ध्यान रखनी है, यदि हमारा subject I, we, you, they या फिर प्लूरल नाउन हो तो वहाँ पर आ, उसके साथ हैव का प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ? I have written a letter, मतलब क्या हुआ इस लाइन का? मैंने एक पत्र लिखा है। एड्रेस्ड, एड्रेस्ड का मतलब संबोधित, जो कि संबोधित है to the king of Kabul, Kabul के राजा को। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? I have written a letter addressed to the king of Kabul, मतलब मैंने आ, काबुल के राजा को संबोधित करते हुए एक पत्र लिखा है। इन द लेटर मतलब कि पत्र में, I have mentioned, यहाँ भी हैव के बाद थर्ड फॉर्म है और मेंशन का मतलब होता है, आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं, उल्लेख करना, किसी भी चीज़ का उल्लेख करना या कह सकते हैं जिक्र करना। थर्ड फॉर्म है I have mentioned, मतलब कि मैंने उल्लेख किया है। बोथ ऑफ योर नेम्स, आप दोनों के नामों का मैंने उल्लेख किया है। एंड सैड, और कहा, दैट की you two always talk ill, मतलब कि आप दोनों हमेशा बुरी बातें करते हो। टॉक इल का मतलब है बुरी बातें करना, अबाउट द किंग, अबाउट राजा के बारे में, मतलब आप राजा की हमेशा बुराई करते हो। एंड इसलिए एज सून एज, जैसे ही ही गेट्स द लेटर, उन्हें लेटर प्राप्त हो, प्राप्त हो, उन्हें पत्र प्राप्त हो, he should behead both of them without any delay. क्या मतलब हुआ? देखिए शुड का प्रयोग कब किया जाता है? जब हम किसी भी व्यक्ति को या कोई ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं जहाँ पर सलाह दी जाती है तो वहाँ पर शुड का प्रयोग किया जाता है। और बीहेड का मतलब होता है सर कलम करना, किसी के सर को काट देना। तो क्या मतलब हुआ? He should behead both of them, उन्हें आ, उन दोनों के सर काट देने चाहिए विदाउट एनी डिले, बिना किसी भी देरी के। चलिए, ऐसा उन्होंने अकबर ने लेटर में लिखा। चलिए आगे देखिए, if you have enough brains, क्या मतलब हुआ? If you have enough brains, यदि तुम्हारे पास पर्याप्त दिमाग है, मतलब कि अगर तुम्हारे में दिमाग है या तुम्हारे में समझ है, you can save yourselves, आप अपने आप को बचा सकते हो। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? If you have enough brains you can save yourself, मतलब यदि आप में आ, आ, आपके पास दिमाग है तो आप अपने आप को, अपने खुद को बचा सकते हो। Now go away from my sight, sight का मतलब था नज़र, तो क्या मतलब हुआ? नाउ गो अवे, अब दूर चले जाओ, फ्रॉम माई साइट, मेरी नज़रों से। तो क्या मतलब हुआ? Now go away from my sight, अब मेरी नज़र से दूर चले जाओ। बोथ बीरबल एंड सैयद, मतलब कि दोनों, बोथ का मतलब होता है दोनों, बोथ बीरबल एंड सैयद, बीरबल और सैयद स्टार्टेड, उन्होंने शुरू कर दिया देयर जर्नी, अपनी यात्रा। तो क्या मतलब हुआ? बीरबल और सैयद ने अपनी यात्रा को शुरू कर दिया टूवर्ड्स काबुल। दोस्तों टूवर्ड्स का मतलब होता है की ओर, टूवर्ड्स काबुल मतलब काबुल की ओर। Birbal had a cool and composed attitude, composed का मतलब होता है संयमित और कूल मतलब ठंडा, शांत भी कह सकते हैं। क्या मतलब जो बीरबल थे, और दोस्तों यहाँ भी हेड का प्रयोग किया गया है, तो पास्ट में जब भी हेड का प्रयोग किया जाता है इसका मतलब ये होता है कि पास्ट में किसी के पास कुछ था। तो क्या मतलब हुआ? Birbal had a cool and composed attitude, मतलब जो बीरबल थे उनका एक शांत और संयमित व्यवहार था। बट लेकिन सैयद लॉस्ट हिज पेशेंस. दोस्तों ये जो वर्ड है लॉस्ट, ये लूज की सेकंड फॉर्म है लॉस्ट, और ये पास्ट इंडेफिनिट का वाक्य है, इसलिए यहाँ पर सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया है, क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट के अफर्मेटिव वाक्य में सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ? सैयद लॉस्ट, सैयद ने खो दिया, हिज पेशेंस. पेशेंस नाउन है जिसका मतलब होता है धैर्य। क्या मतलब हुआ? या कह सकते हैं सब्र, इसे सब्र भी कहा जाता है और इसको धैर्य भी कहा जाता है। तो क्या मतलब हुआ? और दोस्तों ये जो वर्ड है सब्र, ये उर्दू का शब्द है, तो उर्दू में इसको सब्र कहते हैं और हिंदी में इसे धैर्य कहा जाता है। तो क्या मतलब हुआ इस लाइन का? सैयद लॉस्ट हिज पेशेंस, मतलब सैयद ने अपना धैर्य खो दिया। चलिए आगे देखिए, ही रियलाइज। दोस्तों रियलाइज का मतलब होता है किसी चीज़ को महसूस करना, और ये सेकंड फॉर्म है। ही रियलाइज्ड हिज मिस्टेक, उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। एंड बिगेन टू क्राई, और वो रोने लगा। दोस्तों ये बिगिन की सेकंड फॉर्म है, बिगिन टू क्राई, उसने वह रोने लगा या कह सकते हैं उसे रोना शुरू कर दिया। बीरबल सेड, बीरबल ने कहा, चलिए देखिए बीरबल ने क्या कहा, डू नॉट लूज होप, कि आशा मत खोइए। डू नॉट लूज होप का मतलब होता है कि दिल छोटा ना करें, या जब डू नॉट लूज होप मतलब कि आशा मत छोड़िए। Only God has the ultimate power. Ultimate power का मतलब होता है अं-, अंतिम शक्ति। और दोस्तों ये जो वाक्य है ये भी एक पजेसिव वाक्य है। पजेसिव का मतलब होता है जब हम किसी के पास कुछ होना दिखाते हैं, तो क्या मतलब है? Only God has the ultimate power, मतलब सिर्फ ईश्वर के पास अंतिम शक्ति है टू कंट्रोल, नियंत्रण करने की, आवर बर्थ्स एंड डेथ्स, हमारी ज़िंदगियों को, हमारे जन्मों को और हमारी मृत्युओं को, हमारे मतलब कि हमारी मौतों को। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि सिर्फ ईश्वर के पास जो है वो अंतिम शक्ति है कंट्रोल करने की, मतलब कि नियंत्रण करने की, किस चीज़ की, हमारे, हमारे जन्मों को और हमारी मौतों को। चलिए आगे देखिए, नाउ अब काम योर सेल्फ, अपने आप को शांत करो, and think of good only, और सिर्फ अच्छा सोचो। थिंक मतलब सोचना, गुड ओनली सिर्फ अच्छा। तो क्या मतलब है? नाउ काम योर सेल्फ, अब अपने आप को शांत करो, and think of good only, और सिर्फ अच्छा सोचो। सैयद सेड, सैयद ने, uh, सैयद, सैयद ने कहा, कांट यू सी, क्या तुम नहीं देख सकते, we both are going to die, कि हम दोनों मरने जा रहे हैं, ऐसा सैयद ने कहा। चलिए आगे देखिए, बीरबल सेड, बीरबल ने कहा, डोंट वरी, चिंता मत करिए, all you have to say, सिर्फ आपको ये कहना है, is I want, I want to die first, मैं पहले मरना चाहता हूँ। चलिए आगे देखिए, इफ़ यू से दिस, यदि आप ऐसा कहते हो, you can save yourself, आप अपने आप को बचा सकते हो, बट लेकिन but never interrupt my speech. Interrupt का मतलब होता है रोकना, बाधा डालना, हस्तक्षेप करना। क्या मतलब हुआ? But never interrupt my speech, लेकिन मेरी मेरी बोली को या फिर कह सकते हैं मेरे भाषण को कभी मत रोकना। आफ्टर आ फ्यू डेज, मतलब कुछ दिनों के बाद, दे रीच्ड, दोस्तों ये रीच की सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब पहुंचना। दे रीच्ड, वो पहुंच गए, द कोर्ट मतलब कि दरबार में, ऑफ द किंग, of Kabul. क्या तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि कुछ दिनों के बाद वो काबुल के जो राजा थे उनके दरबार में वो पहुँच गए। चलिए आगे देखिए। The king was very haughty and conceited. क्या मतलब हुआ? देखिए हाउटी का मतलब होता है अभिमानी और कंसीटेड का मतलब होता है अहंकारी या फिर घमंडी। तो क्या मतलब होता है? किंग वॉज वेरी हाउटी, जो राजा था वो बहुत ही ज़्यादा अभिमानी और घमंडी था। He read the read the letter and ordered his man. क्या मतलब हुआ दोस्तों? यहाँ पर मैं आपका ध्यान एक चीज़ पे दिलाना चाहूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आर ई ए डी लिखा है। दोस्तों ये जो वर्ड है रीड, इसकी ये इसका मतलब होता है पढ़ना, और आपको शायद ये चीज़ आपको नहीं पता होगी तो मैं आपको बता देता हूँ। इसकी जो सेकंड जो सेकंड फॉर्म होती है उसकी स्पेलिंग भी आर ई ए डी होती है, थर्ड की भी। तो ये जो स्पेलिंग है आर ई ए डी, ये first form, second form, third form में सेम स्पेलिंग रहती है। लेकिन यदि आप इसकी प्रोनाउंसिएशन के बारे में बात करें तो यदि आप इसकी फर्स्ट फॉर्म को पढ़ेंगे तो आपको रीड पढ़ना है और सेकंड और थर्ड फॉर्म को रेड पढ़ा जाता है। तो दोस्तों आप इस इन्फॉर्मेशन को नोट कर सकते हैं और आप इसे को याद रखें कि R E A D read का मतलब होता है पढ़ना और ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। लेकिन यदि आप सेम स्पेलिंग को रेड पढ़ेंगे तो ये सेकंड और थर्ड फॉर्म इसको माना जाएगा। तो दोस्तों आप इस इन्फॉर्मेशन को अपने पास नोट कर सकते हैं। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? और इसको और ये दोस्तों ये पास्ट इंडेफिनेट का वाक्य है, इसलिए हम इसको रेड पढ़ेंगे क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनेट की ही स्टोरी है और पास्ट इंडेफिनेट के अंदर अफर्मेटिव में सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो चलिए इसको हम मीनिंग देख लेते हैं। ही रेड द लेटर, उन्होंने पत्र को पढ़ा, एंड ऑर्डर्ड his man, और उन्होंने अपने आदमियों को आदेश दिया टू मेक अरेंजमेंट्स, प्रबंध करने का, फॉर द डीकैपिटेशन। दोस्तों ये जो वर्ड है डीकैपिटेशन, आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं, अच्छा वर्ड है। डीकैपिटेशन एक नाउन है जिसका मतलब होता है सर कलम करना, और ये आप इस चीज़ को भी नोट कर लीजिए, ये वर्ब नहीं है, ये नाउन है। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? He read the letter and ordered his man, मतलब उन्होंने पत्र को पढ़ा और अपने आदमियों को आदेश दिया टू मेक अरेंजमेंट्स, प्रबंध करने का। फॉर किस चीज़ का प्रबंध करने के लिए? फॉर द डीकैपिटेशन, मतलब कि सर कलम करने का जो सर कलम करने की जो प्रक्रिया है उसका प्रबंध करने का उन्होंने आदेश दिया। बीरबल एंड सैयद, और बीरबल और सैयद वर टेकन, उन्हें ले जाया गया टू द और दोस्तों ये जो वर्ड है स्कैफोल्ड एक नाउन है जिसका मतलब होता है फांसी देने का स्थान या कह सकते हैं चबूतरा। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? Birbal and Syed were taken. और दोस्तों ये जो सेंटेंस आप देख रहे हैं वर के बाद थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया गया है, तो आपको इसे समझना है कि जब भी वॉज या वर के बाद थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है तो वो पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव वॉइस का सेंटेंस होता है। तो इस पूरी लाइन का मतलब समझ लीजिए लीजिए बीरबल एंड सैयद, मतलब बीरबल और सैयद को वर टेकन ले जाया गया, ले जाया गया टू द स्कैफोल्ड, मतलब कि फांसी देने के चबूतरे पर।
Birbal then indicated, Birbal indicate का मतलब था इशारा करना। बीरबल ने फिर इशारा किया सैयद, सैयद को। क्या मतलब हुआ? बीरबल देन इंडिकेटेड सैयद, फिर बीरबल ने सैयद को इशारा किया टू अटर, अटर का मतलब है बोलना, बोलने के लिए हिज डायलॉग, अपने डायलॉग को। सैयद सेड, सैयद ने कहा I want to die first. दोस्तों वांट का मतलब होता है चाहना, डाई का मतलब होता है मरना, और ये दोनों ही वर्ब हैं, ये भी वर्ब है, ये भी वर्ब है, और आप इसे नोट कर सकते हैं। यहाँ पर दो वर्बों का प्रयोग किया गया है और आपको ये चीज़ याद रखनी है, जब भी आप कोई ऐसा वाक्य बनाते हैं जहाँ दो वर्ब आती हैं तो टू के बाद जब आप दूसरी बार प्रयोग करेंगे उससे पहले आपको टू लगाना है और टू के बाद हमेशा ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो क्या मतलब हुआ? आ, सैयद सेड, सैयद ने कहा I want to die first, मैं आ, पहले मैं मरना चाहता हूँ। देन फिर and there, then and there मतलब तभी, बीरबल सेड, बीरबल ने कहा नो नहीं, I want to die first, पहले मैं मरना चाहता हूँ। आफ्टर सम टाइम मतलब कुछ समय के बाद, दे वर लिटरली फाइटिंग मतलब वो वास्तविक मतलब कि सच में वो लोग लड़ने लगे। द गार्ड मतलब जो सुरक्षाकर्मी थे, the guard, the guard became confused, क्या मतलब वो जो गार्ड थे मतलब सुरक्षाकर्मी थे वो भ्रमित हो गए। एंड आस्क्ड, और उन्होंने मांगा फॉर द किंग सजेशन, मतलब कि उन्होंने राजा की सलाह को या कैसे सुझाव को मांगा। द किंग आस्क्ड देम, राजा ने उनसे पूछा, हाउ डज इट मैटर, मतलब ये कैसे मैटर करता है या कह सकते हैं इससे क्या फ़र्क पड़ता है, इफ़ वन डाइज फर्स्ट, कि यदि कोई पहले मरता है, एंड वन लेटर, और, और कोई बाद में, लेटर का मतलब होता है बाद में। चलिए आगे देखिए, बीरबल रिप्लाइड, दोस्तों रिप्लाई का मतलब है जवाब देना, तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? बीरबल रिप्लाइड, बीरबल ने जवाब दिया in a very persuasive manner. दोस्तों ये जो वर्ड है परसुएसिव, आप इसको नोट कर लीजिए, ये एक एडजेक्टिव है और इसका मतलब होता है समझाने के तरीके से, मतलब जब हम किसी भी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा समझाने के तरीके से कुछ कहते हैं तो उसको परसुएसिव कहा जाता है। जब हम किसी व्यक्ति को किसी बात के लिए राज़ी करते हैं, मनाते हैं, उसको चाहते हैं वो बात हमारी माने, तो उस तरह के बॉडी लैंग्वेज, उस तरह से हमें उस वर्ड के लिए परसुएसिव लगाना पड़ता है। परसुएसिव का मतलब होता है कि हम किसी से इस तरीके से बात करें कि वो व्यक्ति हमारी बात को मान ले। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? बीरबल रिप्लाइड, मतलब कि बीरबल ने जवाब दिया in a very persuasive manner, मतलब बहुत ही समझाने के तरीके से आ, आ, उसने जवाब दिया। शहनशाह अकबर, शहनशाह Akbar is very jealous of your prosperity. उसने क्या बोला? अकबर जो है बहुत ज़्यादा जेलस हैं, मतलब वो चिढ़ते हैं, जलते हैं, ऑफ योर प्रॉस्पेरिटी मतलब आपकी समृद्धता से। प्रॉस्पेरिटी का मतलब है समृद्धता, जो एक नाउन है। ही वांट्स, वो चाहते हैं, टू कंक्वर, जीतना, योर लैंड, आपकी ज़मीन को। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? He wants to conquer your land, वो आपकी ज़मीन को जीतना चाहते हैं, बट लेकिन आवर कोर्ट एस्ट्रोलॉजर, लेकिन जो हमारे दरबार के जो एस्ट्रोलॉजर हैं, ज्योतिषी हैं, सैड, उन्होंने कहा इट इज़ नॉट पॉसिबल, ये संभव नहीं है, अनलेस जब तक टू इनोसेंट नोबल मैन, जब तक जो इनोसेंट मतलब दो निर्दोष नेक आदमी noble man from Fatehpur Sikri, Fatehpur Sikri से आर स्लॉटर्ड मतलब उनको मारा जाता है बाय यू आपके द्वारा। चलिए आगे देखिए। सो, इसलिए वी हैव कम हेयर, इसलिए हम यहाँ पर आए हैं। द एस्ट्रोलॉजर ऑल्सो सेड, जो एस्ट्रोलॉजर है उसने ये भी कहा है, मतलब ज्योतिषी ने ये भी कहा है दैट की the one who will die first, मतलब कि व्यक्ति जो पहले मरेगा। दोस्तों ये हु रिलेटिव प्रोनाउन है जिसका मतलब हुआ जो, who will the one who will die first मतलब वो व्यक्ति जो पहले मरेगा, अमंगस्ट अस हम दोनों में से, विल बी अ किंग, वो एक राजा होगा in in the next birth मतलब कि अगले जन्म में। The king became very perplexed, ये जो परप्लेक्स्ड का मतलब होता है किसी भी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा सोचने लग जाना, अचरज में पड़ जाना, हैरा मतलब कि हैरान हो जाना। तो क्या मतलब है, जो राजा थे the king became very perplex, जो राजा थे वो बहुत ज़्यादा हैरान हो गए आफ्टर हियरिंग दिस, ये सुनने के बाद। हियर का मतलब है सुनना, और दोस्तों आफ्टर के बाद हमेशा ही फोर्थ फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब क्या हुआ कि जो राजा थे वो बहुत ज़्यादा अचंभित हो गए ये सब सुनने के बाद। ही इमीडिएटली, इमीडिएटली का मतलब होता है तुरंत, ही इमीडिएटली रिलीज्ड देम, उन्होंने उन, उन उनको तुरंत आज़ाद कर दिया, रिलीज कर दिया, मतलब छोड़ दिया। Sayyid was very happy to gain a new life, जो सैयद थे वो बहुत ज़्यादा खुश थे टू गेन प्राप्त करके या पाकर, अ न्यू लाइफ एक नया जीवन पाकर, एंड थैंक्ड बीरबल, और उन्होंने बीरबल को धन्यवाद किया। ही रियलाइज्ड, उन्हें उसे महसूस हुआ दैट कि Birbal was a golden hearted person, जो बीरबल है वो एक कि जो बीरबल है वो क्या एक सुनहरे दिल वाला इंसान है। एंड स्टॉप्ड, और उसने बंद कर दिया, बॉदरिंग हिम फर्दर, मतलब उसने उनको, हिम मतलब ये बीरबल के यूज़ हो रहा है, तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ कि he stop bothering him further, और उसने उनको आगे तंग करना बंद कर दिया। तो दोस्तों इस तरह से ये छोटी सी एक स्टोरी थी, और जैसा हमने इस स्टोरी में देखा कि ये जो व्यक्ति था जो राजा से हमेशा शिकायत किया करता था बीरबल की, आखिर में बीरबल ने अपनी सूझबूझ से उस व्यक्ति की ही जान बचाई। तो दोस्तों यदि आपको आज की स्टोरी अच्छी लगी हो, मेरा प्रयास अच्छा लगा हो, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, शेयर करना ना भूलें, और लाइक भी ज़रूर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं यदि आपका कोई सुझाव हो। यहाँ तक सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.